नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। मेरा नाम है संदीप। आज के इस सेशन में दोस्तों बात करेंगे fluid mechanics के अंदर जो हमारे Submerged Bodies हैं, किसी भी फ्लूइड के अंदर सबमर्ज्ड हैं, डूबे हुए हैं, ऐसी बॉडीज के ऊपर कौन-कौन सी फोर्सेस लगते हैं, इनके बारे में दोस्तों इस सेशन में बात करेंगे। ओवरऑल हमारा क्लास शेड्यूल कुछ इस प्रकार से है। Monday to Friday 9 PM fluid mechanics हम पढ़ रहे हैं यूट्यूब के ऊपर। ये हमारा यूट्यूब का फ्री बैच जो चल रहा है, इसमें मंडे टू फ्राइडे 9 पीएम हमारा सेशन होता है। app के ऊपर सुबह 9 बजे 11 बजे सेशंस होते हैं, जिसके अंदर सुबह 9 बजे हम Surveying पढ़ रहे हैं। Building Material ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया, एक दो टॉपिक्स बचे हैं, तो ये 11 बजे हमारा सेशन चल रहा था। इसके बाद हम इनसे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम करेंगे। ओवरऑल 9 बजे 11 बजे सुबह app के ऊपर क्लासेस, शाम को 9 बजे यूट्यूब पे हमारा सेशन होता है। सभी को नमस्कार, सभी को good evening, a very good evening to all of you. चलिए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं और हमारा टॉपिक जो है वो है फोर्सेस ऑन Submerged बॉडी। ये हमारा लास्ट चैप्टर है fluid mechanics का। आपने अक्सर देखा होगा कि अगर किसी बिल्डिंग को ऑब्जर्व करते हैं तो उस बिल्डिंग के ऊपर फोर्सेस लग रही हैं एयर के कारण। तो एयर एक फ्लूइड था, उस फ्लूइड के कारण अब उस बिल्डिंग के ऊपर फोर्सेस लग रही हैं। अगर आप देखते हैं दोस्तों, ब्रिज के नीचे से जब पानी बहता है तो वो ब्रिज के जो पिलर्स हैं या पियर्स जो हैं, इनके ऊपर कुछ ना कुछ फोर्स लगाएगा। तो ये फ्लूइड जो है इसके अंदर सबमर्ज्ड जो पिलर्स थे या पियर्स थे, इनके ऊपर फोर्सेस लगा रहे थे। इसी तरह आपने देखा होगा एयरप्लेन जो होता है, एयरप्लेन हवा जब बह रही है तो उसके कारण एयरप्लेन जो है उसके ऊपर कैसे कैसे फोर्सेस लग रहे हैं, इन सब के बारे में हम दोस्तों बात करने वाले हैं। सो फ्लूइड यहां पर बह रहा है, बॉडी स्टेशनरी थी इस केस में। अगर आप देखिए, इस केस में देखिए आप, so when a fluid is flowing over a stationary body, a force is exerted by the fluid on the body. Similarly, when a body is moving in a stationary fluid, a force is exerted by the fluid on the body. अब चाहे बॉडी मोशन में थी और फ्लूइड रुका हुआ था, चाहे आपकी बॉडी रुकी हुई थी और फ्लूइड मोशन में था, दोनों ही केसेस में उस बॉडी के ऊपर फ्लूइड के द्वारा एक फोर्स लगाई दी जा, लगाई जाती है, जिसको हम यहां पर पता करेंगे। So examples of fluid flowing over stationary bodies और bodies moving in a stationary fluid. जैसे एयरप्लेन को आप देखेंगे तो हवा अगर रुकी हुई है तो उसके अंदर ये प्लेन मूव कर रहा था। यहां पे ये जो ब्रिज के पियर्स हैं ये रुके हुए हैं, लेकिन फ्लूइड जो है वो फ्लो कर रहा है, वाटर फ्लो कर रहा है इस केस के अंदर। और इस केस में बिल्डिंग रुकी हुई है लेकिन एयर जो है वो चल रही है। तो इन सब के examples, flow of air over buildings, flow of water under the bridges और सबमरीन्स, शिप्स, एयरप्लेन्स, ये सब किसके एग्जाम्पल है कि फ्लूइड रुका हुआ है और बॉडी मूव कर रही है। अब इनमें बात करें अगर हम, अब अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि फोर्स लग कितनी रही है किसी भी बॉडी के अंदर, फोर्स लग कितनी रही है इसकी बात करते हैं। आपके पास एक फ्लूइड है जिसके अंदर you velocity से फ्लूइड फ्लो कर रहा था और एक स्टेशनरी बॉडी यहां पर एग्जिस्ट कर रही थी। अब इस स्टेशनरी बॉडी के ऊपर इस फ्लूइड के कारण कुछ ना कुछ फोर्स एग्जिस्ट करेगा, कुछ ना कुछ फोर्स इसके ऊपर लगेगा, जो हमने बोल दिया कि कुछ रेजिस्टेंस, कुछ रिजल्टेंट फोर्स एफ आर लग रहा है। अगर रिजल्टेंट फोर्स एफ आर लग रहा है तो एक कंपोनेंट इसका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होगा, एक वर्टिकल का डायरेक्शन के अंदर होगा। अगर रिजल्टेंट फोर्स इस पे एफ आर लग रहा है तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक कंपोनेंट होगा, एक कंपोनेंट वर्टिकल डायरेक्शन में होगा। क्योंकि जब हम बाइक पे जाते हैं तो बाइक पे जब हम जाते हैं तो हवा सामने से आ रही होती है या हम चल रहे होते हैं तो स्टेशनरी एयर जो है वो भी हमें विंड की तरह महसूस होती है। हम बोलते हैं कि बाइक पे तो बहुत ज़्यादा ड्रैग लग रहा है, ड्रैग लगने का मतलब वो हमें पीछे की तरफ धकेल रहा है, ऐसा आप कह लीजिए। तो एक ड्रैग फोर्स होती है, एक फोर्स होती है लिफ्ट फोर्स। एक फोर्स कौन सी होती है? लिफ्ट फोर्स, जो उठा देने की टेंडेंसी रखती है। तो एक फोर्स ड्रैग फोर्स लगती है, एक लिफ्ट फोर्स लगती है। ड्रैग फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, लिफ्ट फोर्स जो है वो वर्टिकल डायरेक्शन में उसके ऊपर लग रही है। A body is held stationary in a real fluid flowing with velocity u. The fluid exerts a resultant force Fr which is perpendicular to the surface of body. इस बॉडी के सरफेस के परपेंडिकुलर ये फोर्स लगेगा। ड्रैग फोर्स क्या होती है? The component of total force Fr in the direction of motion is known as drag. The component of total force Fr in the direction perpendicular to the motion of fluid is known as lift. तो फ्लूइड की डायरेक्शन में जो फोर्स लग रही है वो ड्रैग, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो लग रही है वो लिफ्ट फोर्स कहलाती है। Lift force occurs only when the axis of body is inclined to the direction of fluid flow. So if the axis of body is parallel to the direction of fluid flow, lift force is zero. In that case only drag force acts. जब भी अगर कोई आपने ऐसी वीडियो देखी हो जिसमें जैसे अगर वेस्टर्न कंट्रीज की बात करें तो वहाँ पे बहुत तेज़ हवाएं चलती हैं, हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा नहीं चलती है, वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा चलती है। तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि अगर एयर को, एयर अगर आपके ऊपर लग रही है तो वो आपको एक तरीके से पीछे की तरफ धकेल ना दे या फिर आप गिर ना जाएं, बैलेंस ना बिगड़ जाए, एक तरह से आपके पैर ही ना उठा दे वो। तो उसके लिए कौन सी डायरेक्शन में या तो बैठ जाते हैं वो लोग या फिर हवा की डायरेक्शन के अंदर इंक्लाइन होने की कोशिश करते हैं, जिससे कि ये एंगल कम से कम बने, जिससे कि जिस डायरेक्शन में वो फ्लूइड बन, फ्लो हो रहा था उसी डायरेक्शन में अपने आप को अलाइन करने की कोशिश करें, तो जिससे कि उसके ऊपर लिफ्ट फोर्स जो है वो नहीं लगेगी। If the fluid is assumed to be ideal and body is symmetrical such as a sphere or cylinder, both the drag and lift force will be zero. अगर फ्लूइड आइडियल होगा और बॉडी सिमेट्रिकल होगी तो उस केस में ड्रैग फोर्स, लिफ्ट फोर्स उसके ऊपर जीरो होती है।
ड्रैग एंड लिफ्ट की अगर हम बात करें तो ड्रैग फोर्स कहाँ एग्जिस्ट करेगी? Force due to pressure in the direction of fluid motion plus force due to shear stress in the direction of fluid motion. एक तो फोर्स लग रही है फ्लूइड के मोशन वाली, force due to pressure in the direction of motion. एक तो प्रेशर की वजह से फोर्स लग रही है, ड्रैग फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वो पुश हो रहा है। दूसरा, ये जो फ्लूइड फ्लो कर रहा था, ये फ्लूइड की लेयर्स इसके ऊपर शीयर स्ट्रेस लगा रही है, जिसके कारण वो उसे इस डायरेक्शन में लेकर के जा रही है। लिफ्ट फोर्स की अगर हम बात करें तो एक तो प्रेशर फोर्स जिस डायरेक्शन के अंदर वो लिफ्ट हो रहा है, मतलब वर्टिकल डायरेक्शन में जो प्रेशर फोर्स एग्जिस्ट कर रही है, और एक यहां पर हो जाएगा force due to shear stress in the direction of perpendicular direction, perpendicular to the direction of motion. तो एक प्रेशर की वजह से ये पार्टिकल या ये बॉडी आगे मूव कर रही थी, और दूसरा जब ये फ्लूइड के ऊपर जो शीयर स्ट्रेस लग रहा था वो, तो प्रेशर और शीयर स्ट्रेस इन दोनों के कारण ड्रैग और लिफ्ट हो रहा है। वैल्यूज की अगर हम बात करें तो C D into A into rho U square by two, lift की बात करें तो C L into A into rho U square by two, ये आपके पास ड्रैग फोर्स आ जाती है, ये आपके पास लिफ्ट फोर्स आ जाती है। इन टर्म्स के अंदर देखते हैं, डेंसिटी को डिनोट किया गया रो से, वेलोसिटी की बात करें तो यू से डिनोट कर दिया, कोफिशिएंट ऑफ ड्रैग CD से डिनोट किया, कोफिशिएंट ऑफ लिफ्ट को सीएल से हमने डिनोट कर दिया। यहां पर ए होता है कि प्रोजेक्टेड एरिया, ए की अगर हम बात करें तो आप ए प्रोजेक्टेड एरिया देखेंगे, जिस डायरेक्शन में फ्लूइड फ्लो कर रहा था, यहां से अब मुझे प्रोजेक्टेड एरिया कौन सा दिखेगा, कैसा एरिया प्रोजेक्ट हो रहा है इस साइड से, वो प्रोजेक्टेड एरिया कंसीडर किया जाएगा ए। रिजल्टेंट फोर्स की अगर हम बात करें तो रिजल्टेंट फोर्स जो होगा वो ड्रैग फोर्स लिफ्ट फोर्स, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो इनका रिजल्टेंट की बात करेंगे तो एंगल दोनों के बीच में थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है, तो F one square plus F two square plus two F one F two cos theta, पूरे का रूट जब लिखेंगे तो आपके पास कॉस थीटा की वैल्यू 90, तो रिजल्टेंट फोर्स आ जाएगा ड्रैग फोर्स का स्क्वायर प्लस लिफ्ट फोर्स का स्क्वायर और ओवरऑल पूरे का रूट, तो ये हमारे पास रिजल्टेंट फोर्स आ जाती है। एक क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन लिखें फिर इसे सॉल्व करते हैं।
देखिए सबसे पहले अगर हम बात करेंगे ड्रैग फोर्स की तो coefficient of drag into area into rho u square by two. Lift force में यहाँ पर कोफिशिएंट ऑफ लिफ्ट आ जाएगा, बाकी फार्मूला आपका एज इट इज रहेगा। A flat plate 1.5 metre into 1.5 metre, आपको यहाँ पर प्लेट का एरिया 1.5 का स्क्वायर हो जाएगा, वो आपने कैलकुलेट कर लिया। डेंसिटी आपको फ्लूइड की दी हुई है 1.15 KG per metre cube. Coefficient of drag और लिफ्ट आपको दे रखे हैं, लिफ्ट फोर्स ड्रैग फोर्स पता करनी है। लिफ्ट फोर्स की अगर हम बात करेंगे तो लिफ्ट फोर्स आपके पास आ जाएगी C L into A into rho u square by two, C D into A into rho u square by two आपके पास ड्रैग फोर्स आ जाती है। वेलोसिटी जो दे रखी है वो किलोमीटर पर आवर में है, कन्वर्ट कर लेंगे इसे मीटर पर सेकंड में तो 13.89 मीटर पर सेकंड आ जाएगी। वैल्यूज इसमें पुट कर दीजिएगा। C D is equal to 0.15 put करेंगे वैल्यूज को। ड्रैग फोर्स आपके पास आ गया 0.15 into two point two five, coefficient of drag को मल्टीप्लाई किया एरिया से, डेंसिटी 1.15, 13.89 आपके पास वेलोसिटी आई थी, इसका square divide by two. Similarly lift force calculate करेंगे, कोफिशिएंट ऑफ लिफ्ट 0.75 दे रखा है, एरिया आपके पास 2.25, डेंसिटी आपके पास आ गई 1.15, वेलोसिटी 13.89, इसका स्क्वायर बाय टू। जब ये दोनों आ गए तो रिजल्टेंट फोर्स कैलकुलेट करने के लिए आपको root of F D square plus F L का स्क्वायर करना है। रूट लेके दोनों का स्क्वायर ऐड कर दीजिए तो रिजल्टेंट आपके पास आ जाएगा force. Power required to keep the plate in motion, power की अगर हम बात करेंगे तो जितना फोर्स इनटू वेलोसिटी, जिस डायरेक्शन में पावर की बात हो रही है, force in the direction into उसी डायरेक्शन की वेलोसिटी आप कंसीडर कर लेंगे। यानी कि ड्रैग फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कौन सी फोर्स लग रही है, ड्रैग फोर्स, तो ड्रैग फोर्स को वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ड्रैग फोर्स को हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए।
519 वॉट आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अब किसी भी बॉडी के ऊपर जो ड्रैग फोर्स लग रही थी वो ड्रैग फोर्स का कारण क्या था? एक तो था प्रेशर और दूसरा था कि उसके ऊपर जो फ्रिक्शन लग रहा है या फिर उसके ऊपर जो शीयर स्ट्रेस लग रहा है वो था। इन दोनों में से किसका कितना कंपोनेंट है ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि उस बॉडी की शेप कैसी है, उस इमर्स्ड बॉडी की शेप कैसी है, position of the body in immersed fluid, किस जगह पर वो लोकेटेड है एक्चुअल में, और फ्लूइड की प्रॉपर्टीज क्या है, फ्लूइड की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इनके ऊपर वो डिपेंड करेगा। सो, अगर आपके पास जैसे आप देखेंगे कोई प्लेट एक फ्लो के पैरेलल है, फ्लो के पैरेलल कोई प्लेट रखी हुई है, तो इस केस में यहाँ पे क्या होगा, प्रेशर फोर्स तो एकदम जीरो हो जाएगी, इस पे कोई प्रेशर फोर्स तो लगेगी नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये जो फ्लूइड की लेयर्स यहाँ पर बह रही थी ये इसको अपने साथ में लेकर के जाएँगे, तो सिर्फ और सिर्फ इसके ऊपर शीयर स्ट्रेस लगेगा, प्रेशर फोर्स इस केस में जीरो हो जाएगा। अगर कोई प्लेट एकदम ऐसे है, परपेंडिकुलर है, तो इस केस में यहाँ पे क्या होने वाला है, शीयर स्ट्रेस जो लगेगा वो फ्लो के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में इसके ऊपर प्रेशर फोर्स लगेगा। तो अब आप इस केस में आप बोल सकते हैं कि if plate is perpendicular to the direction of flow, frictional drag zero हो जाएगा यहाँ पर, और सारा का सारा जो ड्रैग होगा वो किसकी वजह से होगा, जितना प्रेशर यहाँ और जितना प्रेशर यहाँ, इन दोनों के अंदर जो प्रेशर डिफरेंस होगा उसके बराबर होगा। और डाउनस्ट्रीम एंड पे ये जो वेक्स हैं वो फॉर्म हो जाते हैं। अगर कोई प्लेट जो है वो फ्लो के बीच में परपेंडिकुलरली रख देंगे तो इसके डाउनस्ट्रीम एंड पे ये वेक फॉर्मेशन होती है, जितना प्रेशर का डिफरेंस आता है यहाँ पर उसी के बराबर ये वो प्रेशर एक्ट करेगा जो रिस्पॉन्सिबल होगा इसके मूवमेंट के लिए या ड्रैग के लिए। नेक्स्ट, स्ट्रीमलाइन बॉडी किसको बोलते हैं? एक स्ट्रीमलाइन बॉडी वो बॉडी होती है जिसका सरफेस जो होता है वो कोइंसाइड कर जाता है स्ट्रीम लाइंस के साथ जब भी उस बॉडी को हम किसी फ्लो के अंदर रख देते हैं। The separation of flow will take place only at the trailing edge और rear most part of the body for a streamline body. जैसे इस केस में आप देखेंगे यहाँ पर, तो इस एज के बाद ये सेपरेशन पॉइंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Behind a streamline body, wake formation zone will be very small and consequently the pressure drag will be very small. अगर स्ट्रीमलाइन के अलोंग कोई बॉडी अलाइंड है तो उस केस में इसके इस एंड पे वेक फॉर्मेशन जो होता है वो बहुत कम होगा यहाँ पर, और ऑब्वियसली प्रेशर डिफरेंस भी ना के बराबर होगा।
तो ये बेसिक बेसिक्स है। ब्लफ बॉडी किसको बोलते हैं? ब्लफ बॉडी एक ऐसी बॉडी है whose surface does not coincide with the streamline when placed in a flow. Then the flow is separated from the surface of body much ahead of its trailing edge with the result of a very large wake formation zone. अगर एक ऐसी बॉडी होती, जैसे इस केस में तो एक प्लेट ही ली, एक बहुत बड़ी बॉडी होती, तो उस केस में यहाँ पर ही फ्लो सेपरेशन होना शुरू हो जाता, जिसके कारण ये वेक फॉर्मेशन और ज़्यादा आ जाता, वेक्स और ज़्यादा फॉर्म हो जाते, और ज़्यादा प्रेशर डिफरेंस यहाँ पर आ जाता, इसके ऊपर और ज़्यादा ड्रैग लगता प्रेशर की वजह से। Then the drag due to pressure will be very large as compared to the drag due, due to friction on the body. The bodies of such a shape in which pressure drag is very large as compared to friction drag are called as bluff bodies. ऐसी बॉडीज जिनके अंदर प्रेशर ड्रैग ज़्यादा होता है as compared to frictional drag, तो उन्हें हम ब्लफ बॉडी कहते हैं। किसी स्फेरिकल बॉडी के ऊपर अगर हम ड्रैग की बात करें तो रेनॉल्ड्स नंबर अगर 0.2 से कम हो, यानी कि विस्कस फोर्स जो है वो ज़्यादा है इनर्शिया फोर्स से, इनर्शिया फोर्स को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, उस केस में आपके पास फ्रिक्शनल ड्रैग आता है 3 पाई म्यू डी यू, जिसके अंदर स्किन फ्रिक्शन ड्रैग या प्रेशर ड्रैग का जो प्रोपोर्शन होता है वो टू इज टू थ्री और वन इज टू थ्री वाला रहता है इस पोर्शन के अंदर। ये वाला पोर्शन रेयरली आस्क्ड है, ये चैप्टर ही इवन बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन फिर भी डिस्कस कर रहे हैं हम, बाय चांस कभी कहीं पर पूछ ले तो। Done. Expression for CD for sphere when Reynolds number is less than 0.2 होगा तो आपके पास 24 बाय रेनॉल्ड्स नंबर आ जाता है, ये आपको यूज करना है। CD की वैल्यू जब रेनॉल्ड्स नंबर लेस देन 0.2 हो तो 24 बाय आर ई आपको यूज करनी है। CD की वैल्यू जब रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू 0.2 से 5 के बीच में हो तो उस केस में आपको 24 by R E 1 plus three by sixteen R E आपको यूज करना है, जिसे ओसीन फॉर्मूला हम बोलते हैं। Value of coefficient of drag for Reynolds number 5 to 1000 0.4 consider करते हैं। CD की वैल्यू रेनॉल्ड्स नंबर 1000 से अगर 100,000 के बीच में हो तो 0.5 लेते हैं। वैल्यू ऑफ CD जब रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू 10 रेज टू द पावर 5 से भी ज़्यादा हो तो उस केस में 0.2 कंसीडर की जाती है। तो ये थोड़ा सा एडिशनल टॉपिक था, एडिशनल चैप्टर था, इसे एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं एक छोटा सा क्वेश्चन इससे related. Calculate the weight of a ball of diameter 80 mm which is just supported in a vertical air stream which is flowing at velocity of 7 meter per second. The density of air is given as 1.25 kilogram per meter cube. Kinematic viscosity of air भी आपको दे रखी है 1.5 स्टोक्स। तो सबसे पहले हम इसका रेनॉल्ड्स नंबर कैलकुलेट कर लेंगे, रो वी डी बाय म्यू या फिर वी डी बाय न्यू से। वी को यहाँ वेलोसिटी को यू से डिनोट कर रहे हैं तो यू डी बाय न्यू से आ जाएगा। वैल्यूज पुट करेंगे, रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू आ जाती है हमारे पास 3730। अब अगर रेनॉल्ड्स नंबर की रेंज हम देखें कि 1000 से लेके 100,000 के बीच में है तो आपको CD की वैल्यू 0.5 कंसीडर करनी होगी। CD की वैल्यू 0.5 पुट कर देंगे। फिर उसके बाद आपके पास एरिया पाई बाई फोर जो प्रोजेक्टेड एरिया है वही लेंगे स्फीयर का ऑब्वियसली, या बॉल है आपके पास 80 एम एम डाया की, तो एक बॉल का प्रोजेक्टेड एरिया कौन सा हो जाएगा, एक बॉल का प्रोजेक्टेड एरिया एक सर्किल बनेगा, वो कंसीडर किया हमने यहाँ पर, उसका एरिया लिया इनटू डेंसिटी, फिर वेलोसिटी का स्क्वायर बाय टू आपने कर दिया, तो ड्रैग फोर्स आपके पास यहाँ से आ जाएगी 0.07696 न्यूटन। इसका मतलब क्योंकि ड्रैग फोर्स और ये आपस में बैलेंस्ड है, इसी के बराबर इसका वेट हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं terminal velocity of a body. जब भी कोई बॉडी, जैसे आपने कभी अगर स्काई डाइविंग की हो तो आपने देखा होगा कि जब आपने जंप किया तो पहले तो आप ग्रेविटी मतलब फ्री फॉल गिर रहे हैं एकदम, तो ग्रेविटी के कारण गिर रहे हैं। फिर उसके बाद अगर आपने पैराशूट यूज कर लिया तो अब उसके ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में हवा का ड्रैग जो है वो भी एक्ट कर रहा है। बारिश की बूंदें जो होती हैं, जब बारिश गिरेगी ऊपर से तो एक बार तो वो तेज वेलोसिटी से आएगा, ग्रेविटी उसे तेजी से खींचेगी, लेकिन थोड़े समय बाद ड्रैग फोर्स जो उसके ऊपर लग रहा है, ड्रैग एंड लिफ्ट फोर्सेस जो उसके ऊपर लग रही हैं, वो उसको इस तरीके से बैलेंस कर देती है कि जितना उस बॉडी का वेट होता है उतना ही उसके ऊपर ड्रैग लगना शुरू हो जाता है। इसका मतलब उस बॉडी पे नेट फोर्स जीरो हो जाती है, फिर वो एक कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे गिरना शुरू कर देता है, उसी को बोल देते हैं terminal velocity of a body. Terminal velocity is defined as maximum constant velocity of falling body such as a sphere or composite body such as a parachute together with a man with which the body will be traveling. When the body is allowed to fall from rest in the atmosphere, the velocity of body increases due to acceleration of gravity. With the increase of velocity, the drag force opposing the motion of body also increases. A stage is reached when the upward drag force acting on the body will be equal to the weight of body. Then the net external force acting on the body will be zero and the body will be traveling at constant speed. This constant speed is called as terminal velocity of the falling body.
ये सब किसके ऊपर डिपेंड करेगा, उस बॉडी का वेट कितना है, उस पर ड्रैग फोर्स कितनी लग रही है, बायोएंट फोर्स उसके ऊपर, बायंसी वाली फोर्स जो है वो उसके ऊपर कितनी लग रही है। तो ओवरऑल उस बॉडी के ऊपर एक तो ड्रैग फोर्स लग रही होती है अपवर्ड डायरेक्शन में, एक बायंसी फोर्स जो है वो उस पर लग रही होती है अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर। So this was all about fluid mechanics. और नेक्स्ट सेशन में नया सब्जेक्ट हमारा शुरू करेंगे हम। कौन सा सब्जेक्ट शुरू करना है वो आप सब कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर पोल के अंदर भी आप पार्टिसिपेट करके बता सकते हैं। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी हो तो वो आप बता दीजिएगा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं fluid mechanics की। अगर आप ऐप पर भी पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ पर सर्वे और Building Materials चल रहा है। सर, बिल्डिंग मटेरियल ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। सर्वे का हमने कंपस Surveying ख़त्म कर लिया था, लेवलिंग शुरू कर चुके हैं वहाँ पे। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक होगा, या फिर प्ले स्टोर पे आप Sandeep Jyani सिविल नाम से सर्च करेंगे, ऐप आ जाएगी। ऐप पे ओपन करके बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको वहाँ पर ये कोर्स दिख जाएगा। एक ही कोर्स है, pre to main civil engineering का कंप्लीट कोर्स। इस पे जाना है, व्यू डिटेल्स पे जाना है। यहाँ पे आप कूपन यूज़ कर सकते हैं। कूपन के अंदर आपको देखने को आप यूज़ कर सकते हैं NEWSTART। जैसे ही आप NEWSTART यूज़ करेंगे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा, और फिर आप अपना जो भी फेवरेबल पेमेंट ऑप्शन है उसके थ्रू आप पे कर सकते हैं और कंप्लीट कोर्स का एक्सेस आपको मिल जाएगा। चाहे वो कोर्स के अंदर आपकी क्लासेस हो, थ्योरी वाली, प्रैक्टिस सेशन हो, टेस्ट सीरीज हो, रिवीजन सेशंस हो, कुछ भी हो, एवरीथिंग फॉर योर एग्जाम। इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए जो भी चाहिए होगा आपको सब इसमें मिल जाएगा। Thank you so much, see you in next session, take care, bye bye. हाँ जी, इस चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं।